हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 6 की worksheet number 12, जो कि 12 Aug 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है Mathematics. और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है estimation, the concept of estimation. चलिए स्टार्ट करते हैं। Bahubali's mother, how many guest are coming on your birthday party. तो बाहुबली की मम्मी ने पूछा बाहुबली से कि आपके बर्थडे पार्टी पे कितने लोग आ रहे हैं। अ, तो बाहुबली ने आंसर दिया, I guess 40 persons will be attending my birthday party. तो बाहुबली ने कहा कि मुझे लग रहा है कि लगभग लगभग 40 पर्सन्स आएंगे मेरी पार्टी में। अब इसने कहा कि ऑल कि I guess 40 persons, guess है इसका मतलब अंदाज़ा लगाया गया है। अब ये 38 भी हो सकते हैं, 39 भी हो सकते हैं, 37 भी हो सकते हैं, या 40 भी हो सकते हैं, या फिर 41, 42, 43, 44 ऐसे कुछ भी हो सकते हैं, यानी 40 के आसपास के कोई भी नंबर हो सकते हैं। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है, what is estimation. Estimation का मतलब होता है अप्रॉक्सीमेशन या फिर गेस्ट, गेस्टिमेट या फिर राउंडिंग ऑफ द नंबर्स, यानी ल-, नंबर का अंदाज़ा लगाना कि ये किसने, किसके पास में है। तो आज हम यही समझेंगे कि नंबर का अंदाज़ा कैसे लगाया जाता है। तो सबसे पहले हम स-, सीखेंगे कि estimation of number nearest to tens, यानी टेंस के नियर में जो नंबर्स हैं उनको हम कैसे गैस करते हैं। The numbers 1, 2, 3, 4 are nearer to 0, so these numbers are rounded off to the lower 10. क्योंकि नंबर 1, 2, 3, 4 ये 0 के पास में है तो उनका राउंड ऑफ करते वक्त हम उनका लोअर वाला 10 लगाते हैं। और क्योंकि 5, 6, 7, 8 एंड 9 ये 10 के पास में, यानी नंबर 10 के क्योंकि नियर हैं तो इसलिए हम इनको so these numbers are rounded off to higher 10, तो ये हायर 10 के, अ, हायर 10 में राउंड ऑफ कर दिए जाते हैं। अब ये इनका क्या मतलब है, लोअर 10 का मतलब और हायर 10 का मतलब। चलो हम एक नंबर लेते हैं 32। 32 के पहले वाला जो नंबर है वो है 30 और इसके बाद वाला जो नंबर है वो 40। हमें ऐसे नंबर लेने हैं कि लास्ट वाले नंबर 0 हों, जैसे 10, 20, 30, 40, 50 ऐसे। तो 32 के अ, पहले वाला नंबर है वो 30 और बाद वाला है 40। 32 के पहले है 30, क्योंकि ये लोअर नंबर है तो इसको हम कहते हैं लोअर 10, ठीक है। और ये इसके बाद वाला नंबर है तो इसको हम कहेंगे हायर 10, ठीक है। सेम अगर मान लो हम नंबर ले लेते हैं 57, तो इसमें लोअर 10 कितना होगा 50 और हायर 10 कितना होगा 60।
अब हमें क्या करना है, एस्टिमेट करना है। पहला नंबर हमें दे रखा है 12। 12 का लोअर 10 होगा 10 और हायर 10 होगा 20। अब इसके बिल्कुल मिड वाला नंबर है 15। 15 के पहले जितने भी नंबर आएंगे वो क्योंकि 10 के ज़्यादा नियर है तो राउंड ऑफ करके हम नंबर लिख देंगे 10। और 15 के बाद जितने भी नंबर आएंगे या फिर 15 भी, ये सारे नंबर क्योंकि 20 के पास में हैं तो राउंड ऑफ करके इसका हम नंबर लिख देंगे 20। अब क्योंकि 12 10 के ज़्यादा में पास में है तो इसलिए इसका आंसर आएगा in nearest 10 12 is rounded off to 10। ठीक है, अब इसका बी पार्ट देखते हैं, वो है 34। 34 का लोअर 10 होगा 30 और इसका हायर 10 होगा 40 और मिड वाला नंबर है 35 और 34 35 के पहले है यानी इस साइड कहीं है, इसका मतलब 34 30 के ज़्यादा पास में है, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा in nearest 10 34 is rounded off to 30। अब नेक्स्ट हम नंबर ले रहे हैं 16। 16 का लोअर 10 आ जाएगा 10 और हायर 10 आ जाएगा 20 और मिड वाला जो नंबर है वो है 15। अब 16 15 के बाद है, इसका मतलब यहाँ पे कहीं आएगा, इसका मतलब ये 20 के ज़्यादा पास में है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे in nearest 10 16 is rounded off to 20। Same ऐसे 77 का एक हो जाएगा 70 और इधर आ जाएगा 80। अब क्योंकि 77 80 के ज़्यादा पास में है तो आंसर आ जाएगा in nearest 10 77 is rounded off to 80। अब ये हमने किसका एस्टिमेशन किया था, टेंस का किया था। अब हम करेंगे हंड्रेड्स का। ठीक है, अब इसमें कैसे करेंगे, हम नंबर का कोई एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान लो हमने नंबर लिया 325, तो अब हमें हंड्रेड वाले नंबर्स लेने होंगे यानी कि 300 और इधर आ जाएगा 400 और बिल्कुल मिड वाला नंबर आ जाएगा 350। अब क्योंकि 325 इधर कहीं आएगा, 350 से छोटा नंबर है, इसका मतलब ये 300 के ज़्यादा पास में है, तो इसका राउंड ऑफ अगर हम करते हैं 325 का तो आ जाएगा 300। और अगर ये 385 होता तो फिर ये 400 के ज़्यादा पास में होता, तो राउंड ऑफ करके इसको हम लिखते 400। अब इसको हम समझते हैं कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू। फर्स्ट नंबर है 648, तो इसका लोअर 100 जो आएगा वो आ जाएगा कितना, 600, और हायर 100 आ जाएगा वो आ जाएगा 700 और मिड वाला नंबर आ जाएगा 650। अब 648 650 से छोटा है, इसका मतलब ये इस साइड का ही नंबर है, इसका मतलब ये 600 के ज़्यादा पास में है, तो इसलिए हम इसका आंसर लिखेंगे in nearest 100 648 is rounded off to 600। Same ऐसे ही 738 का भी हम कर देंगे। ठीक है, अब हम देखते हैं सेवन एटी फोर का, तो इधर आ जाएगा सेवन हंड्रेड और इधर आ जाएगा एट हंड्रेड और मिड वाला नंबर है सेवन फिफ्टी। अब सेवन एटी फोर क्योंकि सेवन फिफ्टी के बाद आएगा, यानी इधर कहीं आएगा, इसका मतलब ये एट हंड्रेड के ज़्यादा पास में है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे in nearest hundred seven eighty four is rounded off to eight hundred. लेकिन अगर मान लो यहाँ पे नंबर सेवन फिफ्टी ही होता तब हम क्या करते, वो तो मिड वाला नंबर ही है, तो इस मिड वाले नंबर को भी हम बड़े वाले नंबर के साथ ही राउंड ऑफ करते हैं, यानी सेवन फिफ्टी को भी हम राउंड ऑफ करके एट हंड्रेड ही कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे है नाइन फिफ्टी, तो इसके इधर आ जाएगा नाइन हंड्रेड और इधर आ जाएगा थाउजेंड। अब क्योंकि ये मिड वाला नंबर है तो बाद वाले नंबर के साथ जाएगा, यानी राउंड ऑफ करके हम लिखेंगे आंसर थाउजेंड। ठीक है, अब हमने टेंस में देख लिया, हंड्रेड्स में देख लिया, अब हमें एस्टिमेशन करना है थाउजेंड्स में। ठीक है, estimation of number nearest to thousands. अब इसमें हम थाउजेंड्स में नंबर लिखेंगे तो सबसे पहला है फाइव टू टू वन, तो इसका आ जाएगा फाइव थाउजेंड और इस साइड आ जाएगा सिक्स थाउजेंड और मिड वाला नंबर कितना आ जाएगा फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब क्योंकि five thousand two hundred twenty one इस नंबर से छोटा है, इसका मतलब ये इस साइड कहीं आएगा, तो इसका राउंड ऑफ करेंगे तो आ जाएगा five thousand. In nearest thousand five two two one is rounded off to five hundred, ये आ जाएगा पूरी स्टेटमेंट। ठीक है, अब हम देखते हैं कौन सा, मान लो ये वाला लेते हैं फाइव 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 फाइव, तो इस साइड आ जाएगा फाइव थाउजेंड और इस साइड आ जाएगा सिक्स थाउजेंड और बिल्कुल मिड वाला नंबर है यहाँ पे फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब क्योंकि देखो ये five thousand five hundred fifty five है तो इस नंबर से तो बड़ा है, इस नंबर से बड़ा है तो इस, इस साइड कहीं आएगा, इसका मतलब ये सिक्स थाउजेंड के ज़्यादा पास में है, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे in nearest thousand five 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 is rounded off to six thousand. ठीक है, अब इस एग्जाम्पल्स के थ्रू हमने समझ लिया कि अगर हमें टेंस दे रखे हैं, हंड्रेड्स दे रखे हैं या थाउजेंड्स में नंबर दे रखे हैं तो उनका राउंड ऑफ कैसे करते हैं। अब हमें कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं और हमें इनको सॉल्व करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है round off the following number nearest to tens. Tens में हमें करना है और फर्स्ट नंबर है थर्टी सेवन, तो थर्टी सेवन के इस साइड वाला नंबर होगा थर्टी और इस साइड वाला नंबर होगा फोर्टी और मिड वाला नंबर है थर्टी फाइव। अब क्योंकि थर्टी सेवन थर्टी फाइव से ज़्यादा बड़ा है तो इस साइड कहीं होगा, तो राउंड ऑफ करके इसका आंसर आ जाएगा फोर्टी। और स्टेटमेंट आप क्या लिखेंगे, in nearest ten thirty seven is Rounded off to forty. ये इसकी स्टेटमेंट आ जाएगी। अब बाकी क्वेश्चन में मैं नंबर बता दूंगी, आप स्टेटमेंट इसी को कंटिन्यू रखेंगे। अगर टेंस का है तो यहाँ टेन लिखेंगे, अगर हंड्रेड्स का है तो यहाँ पे हंड्रेड लिखेंगे, थाउजेंड्स का है तो यहाँ पे थाउजेंड कर देंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं hundred and fifteen. Hundred and fifteen है बट राउंड ऑफ इसको हमें किस में करना है, टेंस में ही करना है। तो फिफ्टीन को हम सिर्फ मान लेते हैं, हंड्रेड तो ऐसे ही रहेगा, ये आ जाएगा टेन और इस साइड आ जाएगा वन ट्वेंटी। अब क्योंकि इसके मिड का ही है हंड्रेड एंड फिफ्टीन और मिड वाला नंबर बड़े वाले नंबर के साथ जाता है, तो इसका राउंड ऑफ करके आंसर आ जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। नेक्स्ट है टू फिफ्टी नाइन, इसके पहले आ जाएगा टू फिफ्टी और बाद में आ जाएगा टू सिक्सटी। अब क्योंकि टू फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी के ज़्यादा पास में है तो राउंड ऑफ करने के बाद इसकी वैल्यू आ जाएगी टू सिक्सटी। अब हम देखते हैं question number two, round off the following number nearest to hundreds. हमें हंड्रेड में कन्वर्ट करना है अब इसे, तो वन सेवेंटी सेवन यहाँ है हंड्रेड और इधर है टू हंड्रेड और मिड वाला नंबर है वन फिफ्टी। अब ये देखो वन सेवेंटी सेवन वन फिफ्टी के तो बाद आएगा, यानी इस साइड कहीं आएगा, इसका मतलब ये टू हंड्रेड के ज़्यादा पास में है। तो वन सेवेंटी सेवन का अगर हम राउंड ऑफ करते हैं तो आंसर आ जाएगा टू हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट है five forty seven, five forty seven, इस साइड आ जाएगा फाइव हंड्रेड और इधर आ जाएगा सिक्स हंड्रेड और मिड वाला नंबर कितना है फाइव फिफ्टी। अब five forty seven five fifty से तो छोटा नंबर है, यानी इस साइड कहीं आएगा, इसका मतलब ये फाइव हंड्रेड के ज़्यादा पास में है। तो फाइव फोर्टी सेवन का अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो आंसर आ जाएगा फाइव हंड्रेड। अब नेक्स्ट है one thousand one hundred and fifty, पर हमें राउंड ऑफ इसको ही करना है, तो वन थाउजेंड तो आगे का ऐसे ही रहेगा। अब ये आ जाएगा वन हंड्रेड और इधर आ जाएगा वन थाउजेंड टू हंड्रेड। अब ये इसका बिल्कुल मिड का नंबर है तो इसलिए बाद वाले नंबर के साथ जाएगा, तो इसका मतलब वन थाउजेंड वन हंड्रेड एंड फिफ्टी का राउंड ऑफ करने पे जो आंसर आएगा वो आ जाएगा twelve hundred. First and second question तो कंप्लीट हो गए। अब हम देखते हैं third question, round off the following number nearest to thousands. अब हम इसको थाउजेंड्स में करना है, वन थ्री डबल सेवन, तो इधर आ जाएगा थाउजेंड और इधर आ जाएगा टू थाउजेंड और इसके मिड वाला नंबर है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये नंबर है one thousand three hundred and seventy seven, इसका मतलब इस नंबर से तो छोटा है तो इस साइड कहीं आएगा, इसका मतलब ये थाउजेंड के ज़्यादा पास में है तो इसका राउंड ऑफ करने पे आंसर आएगा वन थाउजेंड, ठीक है।
नेक्स्ट है nine thousand five hundred and forty seven, तो इस साइड आ जाएगा नाइन थाउजेंड और इस साइड आ जाएगा टेन थाउजेंड और मिड वाला नंबर क्या आएगा नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये नंबर है nine thousand five hundred forty seven, यानी इस नंबर से तो थोड़ा बड़ा है, बड़ा है इसका मतलब ये इसका राउंड ऑफ करने पे आ जाएगा टेन थाउजेंड। ठीक है, अब हम देखते हैं इसका सी पार्ट। सी पार्ट में कितना दे रखा है ten thousand two hundred and fifty four, इधर आ जाएगा टेन थाउजेंड और इस साइड आ जाएगा इलेवन थाउजेंड और मिड वाला नंबर आ जाएगा टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब ये जो नंबर है वो ten thousand two hundred and fifty four है, जो कि टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से छोटा नंबर है, तो इस साइड कहीं आएगा, तो इसका मतलब इस नंबर का राउंड ऑफ करेंगे तो आ जाएगा टेन थाउजेंड। अब क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा हुआ है estimate the number of guest in a marriage function in your family. अगर रिसेंटली आपकी फैमिली में कोई शादी हुई है या होने वाली है तो उसमें कितने गेस्ट आ, आए थे या फिर आएंगे, उसका एस्टिमेशन लगा के, अंदाज़ा लगा के आप यहाँ पे आंसर लिख देंगे। I hope आपको ये मैथ्स की worksheet अब बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you.